तो नमस्ते और आप सभी स्वावत में कौन है यूट्यूब यूडियो में I hope आप सभी अच्छे होंगे तो आज मेरा बॉडिवेट 67.35 आया है और मेरे lean bulk almost 46-47 days हो चुके है आज को गेन के 47 days तो इन 47 days में मैंने around 4.25 ऐसे कुछ body weight गेन किया है जब मैंने अपना lean bulk start किया था इस्टाब मेरा body weight 63.15 तो पहले दिन और अभी 67.25 तो roughly 4.2515 ऐसा कुछ मैंने गेन किया है और तब से अच्छी बात यह है कि जितना भी मैंने body weight गेन किया है उसमें mostly जादा तर muscle mass है like 60-70% muscle mass है अब मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ क्योंकि मेरा body fat काफी हद तक maintained lower side पे हैं और मेरे abs भी काफी हद तक visible है fairly visible है दिखते हैं considering मैं एक ऐसा बांदा हूँ जिसकी genetics ऐसे हैं थोड़ा बहुत भी body fat gain होता है तो सबसे पहले उसके abs ही गायव होते हैं और मेरे abs के insertion भी होतने अच्छे नहीं है तो सबसे पहले मेरे abs ही गायव हो I am very happy with the progress जैसा जा रहा है और मेरा यही गोल है कि आने वाले दो महीनों में देर से दो महीनों में और कम से कम 2 से 3 kg gain करूं 70 kg तक जाओं इसी तरीके से progress करो जैसे मैंने अभी तक किया 4 kg gain करते वक्त एकड़म clean खाया काडियो किया अपने मील्स को ट्रैक किया वे कर एक खाया हर चीज और यही होता है अगर आप हर चीज ट्रैक करके खा रहे हो तो आप एकड़म lean muscle gain करो क्वालिटी muscle gain करोगे ना कि fat gain करोगे तो doesn't matter कि आप कितना clean खा रहे हो अगर आप track नहीं कर रहे हो अपने foods को definitely आप body fat gain gain करोगे करो क्योंकि हम major करके जब नहीं खाते तो हम कम खानेवाज ज्यादा food consume कर लेते हैं और देखिए दो तरह के लोग होते हैं एक जो normal fitness के लिए gym जाते हैं और एक होते हैं वो जो कि pure body building कर रहे हैं athlete हैं एक्दम serious training करते हैं you know high intensity training तो ऐसे बंदों के लिए अपने food को व हो जाता है क्योंकि एक एक हैल्टरीज मेंटा करते हैं जो आप वह स्टेश पर चड़ते हो इस सब छोटी छोटी चीज़ें अगर आप नी डेली लाइफ में इंप्लूट करोगे अगर आप एक एथलीट है आप एक सीर्स बॉड़ी बिलिंग कर रहे हो muscle building fat loss extreme level पर जा जा आपके तो डेफिनेटली वेंग स्केल खरीदिये उसका यूज कीजिए अगर आप उसका यूज नहीं कर दें यूर मिसिंग ऑन लॉट अफ तिंग्स आपको बहुत बार यह दिखता होगा कि आप जब भी बल करते तो बहुत जली weight gain होता है आप कट करते हो तो बहुत जली इसलिए होता है कि आपने फूट को बेकर के नहीं खार टाली स्टैक नहीं कर रहे हो इन सब जीजहों को ट्रैक करना स्टार्ट करो और मैं लिख के देता हो कि आप इस लेबल प्रोग्रेस करोगे ना बहुत अमेजिंग बहुत अमेजिंग देखिए बॉडर बिलिंग कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि इसमें कॉंटम फिजिक्स पढ़ना पड़ेगा तो इसमें डिफिकल्ट मैथमेटिक्स के एक्वेशन आपको पढ़ने पढ़ेंगे बनाने पढ़ेंगे बट इसमें जो मैटर करता हो छोटी छोटी चीज़ों को सही तरीके से एक्जेक्यूट करना एक्जीकूशन है बहुत लोगों को नहीं आता है पर क्टीन को पता है कि बलकिंच के यहीं सर प्लस हैं करना है Schr सिट का तो पता चलिया क्या है बल्किंग में कैलरीज से प्लस क्या है वो पता चलिया बट इसका execution सिखने मुझे काफ़ समय लगया और इसलिए बहुत सब्सक्राइब करते क्योंकि कोच आपकी बॉड़ी को ज्याद अचा समझता है आपकी प्रॉपर जो जेनेटिक्स है बॉड़ी है उससे इन्हों किस्टमाइज डाइट प्लान ट्रेनिंग प्लान वो दे पाएगा क्योंकि वह एक्सपीरियंच उसने कई बंदों को ट्रेंड किया है तो खुद की करने सब मत डरो तो यह और आज है मेरा बैक का वर्काउट तो आपके लिए सब तक के लिए स्टे ट्यूंद प्लान थना लिए मेरा Зाभ मेरा कि लिए स्टे ग्रेंडरा जय एक लेंकर ट्रेंडर यह तो आपके! आपित जो सेजूए kicking तो दूसरा वार्किंग सेट डन बेंट ओर रोईंग का और कैली ब्लेटर प्लेट के साथ यानि लोहे की प्लेट के साथ ट्रेइनी करने में एक अलगी लेवल का मज़ा आता है कभी आप लोग नहीं की इस पैटिकर प्लेट के साथ ऑलम्पिक बार के साथ तो आप हाइली सज हो की जिए डिफेंस आपको पता चलेगा रबर वाल प्लेट के साथ या होता है तो धिरे धिर उनका वेट भी थोड़ा सा ड्रॉप होता है पाटी लोही प्लेट से घिसेंग नहीं इनका बेट कम नहीं होगा जैसे आज दस साल बादी इनका बेट सेमी रहेगा तो है सो एक सेट और करते हैं यह सेट मुझे लगा था स्रोड़ा यह रहेगा बट फिर भी दस साही का और मुझे असा लगता एक दो रेप और थे बट मैंने क्यों कि मुझे अगले सेट में अपनाने परसंट देना तो अब मैं क्या करता हूं दस केजिए लगाता हूं हो अब हो अब है कि अब श्रूंड ये हैं अब भी आए अथ तो चलों की डाई के जिक साथ एक से टोर करों कम से कम तो एक लिस्ट उससे पांसे शे रिफस निकालने की कोशिश करूँ सो ट्रै करते हैं नहीं जाया तो कोई बात नहीं एतने सारे सेट तो अच्छे किया मैं एक से तो ट्राइब करते हैं और अगली बार से मैं फोड़ी अपर वेट के साथ करून को कि पहला सेट में बहुत इस के साथ अगले बैक डेके जिन से मैं शायद मेभी 90 के साथ पना पहला वर्किंग सेट लागा हुआ उसके पाद दिले प्रोगेस को रहा हूं तो अभी जिस वेट के साथ में कर रहा हूं इसके साथ मुझे एटीस दो रिप और आएंगे क्यों कि अभी क्या हुआ कि करने चाहिए अपने ये इसलिए को कि मेरी बैक स्टॉंग वरी दिरेजरे मसल्स बढ़ रहे हैं वहीं आपको ऐसा सेशन हो गाई जो बहुत जादा इजी फिल होगा आपको वेट लाइट फिल होगे तो अगले सेशन में आपको ने बेट के साथ ही बेट के साथ स्टार्ट करने और है सिन्हाप प्रोग्रेस करो वे अजादा इविता बट कोई बात नहीं है अगली बार जब करूँगा तो इसे अपने चौतर सेट के बजाए दूसरे तीसरे सेट में करूँगा तो देफिरनेटली और एक्स्टारेप्स आएंगे और एक्स्टारेप्स मतलब बेटर मसल ग्रोथ तो देखते हैं एक सेट बैक आफ लूँगा 80 के साथ फेले तक करूँगा उसके बाद फिर हम चलते हैं लैट बलॉण के दरफ है भ्रुट को साथ बलॉण के स미・ ठाफ बलॉण प्रूदूद। हाँ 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 जो जो ट्रडिशनल लैट पूलाउन रहता है जिसमें वो मशीन या फिर बार आपके श्चेश के शामने आता है उसे बेटर मजी यह लगता है क्योंकि इसमें मशीन साइड में आते तो थोड़ बेटर रेंज और मोशन बेटर कॉंट्रैक्शन फील होता ह मुझे है एस कंपेर तो जो ट्रेडिशनल लैट पूलाउन उसके संपर इजन में हाला कि अगर अब मस्तर रोत की बात करोगे तो मैंने उससे बेचा का सब प्रोग्रेस किया है और इससे भी किया है बट जो बेटर है मैं हमें सब भी प्रिफर करता हूं इवेन अगर 10% 5% क काफी बड़ा इंप्रैक्ट लाता है तो कभी कभी हम हमें उन एक साइज को छोड़ना पड़ता है जिने हम बहुत पसंद करते हैं वह अतना हमें अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहे हैं अगर आपका गोल है मसल बिलिंग तो उन सब एक साइज को चूश किए जो आपको मसल बिलिए में एक्शुली हल्प करें बेटर मसल माइं कनेक्शन आपके जोइंट सेफ रहे हैं ताकि आने वाले पंदर बीस साल होता अच्छे ट्रेनिंग कर पाऊ और आपका कंटिनूसली दिरी दिर स्लोली प्रोग्रेस होते रहे मसल कुत होते रहे हैं अगर वह सब एक इन कीजिए उसके हिसाब से अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाई है उसे कंस्टेंटी फॉलो कीजिए और उसमें प्रोग्रेसिक गोड़ोट कीजिए एसलिए आपको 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 आप अग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग प्रॉब राइ कर दो में प्रण कि नवीन प्राओों बहें है कि आ प्राओों प्राओों प्रूटाओर कि व्राओों अवीन कार राओों है कि याट झाल कि उनता था याटवा है तो मैं भी बैके टोटल आइ थिंक तेरा जौदा इवें पंदरा सेट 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 परफार्म करता हूं I know बहुत साथा वाल्यूम है बट आप ये भी देखो कि मैं जैसे आज बैक कर रहा हूं तो चार दिनों के बाद मेरा बैक दुबार आया तो काफी अच्छा समय मेरे पैक को रिकवर करने का बट यही मैं अगर पुश फुलिक्स करता है तो मेरा हर बॉड़ी पर दो दिनों के बाद आता है तो अबिसली मेरे पैक को तेची तरह रिकवर नहीं होती है बट अभी ऑल्मोस्ट चार दिन का गैप हो जाता है पर मसल्स तो क अगर मेरे लिए काम कर रहा है जादा वॉल्म देना तो मैं क्यों नहीं करूंगा और मैंने यह भी देखा है कि मेरी बॉड़ी हाई वॉल्म पे बहुत अच्छा रिस्पॉंड करती है एक कंपॉंड एक साइज में करता हो हर बॉड़ी पाट के हैवी जाता हो उसमें सिक्स एक साइज रहते हैं उन सब में थोड़ा है यह काम करता हूं आठ से बारह इवन पंदर तक भी जाता हूं तो मेरे बहुत अच्छा काम कर रहा है मुझे हर दूसरे वीक या फिर हद दूसरे क्यों में अपने कोई मसल्स के प्रोग्रेस दिख रहा है तो आपकी लिए जो का की कि लिए कॉपी कारने लगते हैं वह इतनी ऑन कशीया है सो कशीज करें यहिस तरह के सैक्स करा है वो यह पक्रिक Warriors कार दो पर आट ना को बोहुत करदे पर आपको प्रोग्रेस डिपेंड कर्ता रख ढ़ने के लिए कौन सा चीज बेटर काम कर रहा है सो लिटिल बिट और पोसिंग उसके बाद हमारे आज का बैक का सेशन कन्कूर्ड हो जाएगा तो दिन का लास मिल धाइसो ग्राम राइस घर पे बनी थोड़ी सेबजी जो की मटर की है और थोड़ा से बचाओ चिकन इसे पहले मैंने खाली है तबागे के चिकन इसे पहले और मेल में और मेरा पोस्वरकॉड मील भी और दिन का लास मिल भी है और इससे पहले वाला मिल भी एग्जाक्ट सेम रहता है चिकन का मौन भी सेम है राइस का मौन भी सेम है और मैं हैसी ट्रैक करके खा रहा हूँ मैंने ठाइसो ग्राम राइस लिया वाइट ऐसे नहीं बोला मैंने इसे मेजर किया है और यह मैं डेल कर रहा हूं तो कॉलिटी मसल मस्ट गेंद करने के लिए आपको यह करना पड़ेगा वरना मैं अगर ट्रैक नहीं करूंगा तो मेरा बॉड़ी फैट भी काफी तीज से बढ़ेगा इंस्टेट ऑफ मसल मुझे मसल बढ़ाना मैं जादा ना की बॉड़ी फैट थोड़ा बुट तो बढ़ेगा मैं जानता हूं बट इतना भी नहीं बढ़ना चाहिए कि आप 20% 25% बॉड़ी फैट तक जाओ तो मैं लेता हूं यह मेल और इसके बाद मैं एक बात लूँगा थोड़ा बद बुक रीडिंग करूंगा और चला जाओ मसों नहीं और मैं मिलता अपलोग से अपनी अगले वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखे अच्छी डाइट ले अच्छी ट्रेनिंग करें टेक केर एंड साइनिंग आफ अ झाल से अपना जाईट थाए खर मिलता घच्ट वाह development.